और अब मौसम की अपडेट से जुड़ी हुई अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ सीधे लाइव जुड़ चुके हैं जलमहल से हमारे संवाददाता अमित भारद्वाज। अमित, एकाएक मौसम ने पलटी खाई है, अब राजधानी जयपुर में इस समय मौजूद हैं, किस तरीके का माहौल और क्या कुछ तस्वीरें राजधानी में इस समय देखने को मिल रही है?
जी सौरभ, पिछले तीन दिनों से जिस तरीके से राजधानी जयपुर में मौसम ने पलटी खाई है, मौसम में बारिश, लगातार बारिश हो रही है, टेम्परेचर कम हुआ है।
जी।
राज, राजधानी जयपुर में पर्यटकों का बढ़ावा लगातार बढ़ गया है। उसके बाद में अभी मैं जल महल में मौजूद हूँ, जयपुर के जल महल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लगातार टूरिस्ट, टूरिस्ट का आना जाना शुरू है।
जी।
आप यहाँ पर पहाड़ी देखेंगे, इस तरफ पीछे का जो मैं कैमरा सहयोगी से बोलूँगा इधर पीछे पहाड़ी दिखाएं कि पहाड़ी पे पूरी तरीके से धुंध छाई हुई है, बादल छाए हुए हैं और इसको देखते हुए पर्यटक यहाँ पर लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अभी हमारे साथ कुछ पर्यटक भी मौजूद है, ये इनसे जानते कि ये कहाँ से आए हैं और किस तरीके से जयपुर में इनको जयपुर रास आ रहे हैं। मैम, कहाँ से हैं आप?
हम लोग मुंबई से हैं और जयपुर घूमने आए हैं। आज मौसम बहुत सुहावना हो गया है और ये खूबसूरत गुलाबी शहर बहुत मन को मोह रहा है। बस थोड़ा सा ही कहना चाहूँगी, अगर जल महल तक कुछ बोटिंग की व्यवस्था हो जाए तो राजस्थान टूरिज्म को बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा।
तो जब पर्यटक आए हैं, क्या होता है कि जो आ, मिलता है वो सब कम है, उससे ज्यादा ही कहीं ना कहीं चाहते हैं। सर, आप कहाँ से आए हैं, किस तरीके से आप?
बॉम्बे से आए हैं।
जी
आ, जो मिला है वो तो हम स्वीकार करते ही हैं, लेकिन इसको और अच्छा करने के लिए
सर, आप जयपुर पधारे हैं, जयपुर में जिस तरीके का मौसम है पिछले दो दिनों से, तीन दिनों से, तो आप कितने दिन के लिए जयपुर आए थे और आगे और क्या अपना टाइम एक्सटेंड करना चाहते हैं जयपुर में?
नहीं, एक्शन तो इसलिए नहीं कि कोई जयपुर में कमी है, मगर हमारे खुद के अपने शेड्यूल से रहते हैं, इसलिए हम एक्सटेंड नहीं कर पा रहे हैं। और आज सुबह ही वातावरण यहाँ का बदला है और उसका भी हम आनंद ले रहे हैं। और मगर फिर भी इस जो जयपुर अथॉरिटी को और यहाँ की म्यूनिसिपैलिटी को थोड़ी सफाई और जो कमज़ोर जो पर्यटकों की स्थल हैं उनमें और सफाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत अपना लगाएं, जिससे कि और अच्छा लगे।
जयपुर में जिस तरीके से पर्यटन पर्यटक बढ़ा है पिछले दो दिनों से, तीन दिनों से, तो यहाँ गंदगी की थोड़ा सा आलम देखने को मिल रहा है, तो उसको लेकर के पर्यटक अपनी शिकायत कर रहे हैं। सर, आप कहाँ से पधारे हैं?
मैं शिरडी, महाराष्ट्र शिरडी से बता रहा हूँ, शिरडी साई बाबा।
शिरडी महाराष्ट्र से आए हैं। कितने दिन हो गए आपको जयपुर आए हुए या राजस्थान आए हुए और किस तरीके से आपने राजस्थान को एक्सप्लोर किया?
मैंने, मैं तो कल आया इधर, आज घूम रहे हैं, बहुत अच्छा है, एक भगवान की कुदरत की देन है और अपना देश की, राजस्थान की एक शान बढ़ाता है। वही है, साफ सफाई और बाकी ट्रैवलिंग के इधर थोड़ा ध्यान देना चाहिए, बाकी बहुत अच्छा है। और, और मैं दो तीन दिन के लिए आया था, लेकिन अभी और दो तीन दिन घूमूंगा। अच्छा बात है, बहुत अच्छा लगा।
मौसम को देख करके प्लान लगातार पर्यटक एक्सटेंड कर रहे हैं। मैम, आप महाराष्ट्र से पधारे हैं यहाँ पर, किस तरीके का आपको जयपुर देखने को मिला या जयपुर में आगे और किस जैसे सर ने बताया कि दो तीन दिन आपका प्लान एक्सटेंड कर रहे हैं, किस किस जगह पर और जाना आप जाना चाहते हैं?
हाँ। सर मैं तो फोर्ट ज़्यादा घूमना चाहती हूँ इधर के, क्योंकि मैं सात आठ साल पहले आई थी, तब तब मैं समर में आई थी तो बहुत धूप थी और बहुत प्रॉब्लम है। अभी तीन दिन से बारिश हुआ, अभी बहुत अच्छा मौसम है, तो मैं फोर्ट ज़्यादा जाना जाना पसंद करूँगी अभी।
जनरली पर्यटक जब आते हैं तो होटल्स में रहना पसंद करते हैं राजस्थान में, क्योंकि दिन में गर्मी होती है, धूप होती है। अभी दिन के बारह एक बजे का समय हो रहा है, आप बाहर घूम रहे हैं, तो इसको किस तरीके से देखते हैं और आगे आप किन किन जगहों पे और जाना चाहते हैं या किस किस जगह का प्लान आपने और किया हुआ है अभी?
प्लान तो अभी नहीं हुआ, पर अभी मौसम को देखकर तो बनाऊंगी, ऑफ कोर्स प्लान बनाऊंगी।
मौसम को देख करके प्लान बनाएंगे। तो सौरभ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर टूरिज्म लगातार बढ़ा है, टूरिस्ट लगातार आ रहे हैं और ना केवल जलमहल की हम बात करें, जयपुर में आमेर के किले की अगर हम बात करें, आमेर में टूरिज्म बढ़ा है, हवा महल की बात करें, हवा महल, जंतर मंतर, सभी मॉन्यूमेंट्स में टूरिज्म बढ़ा है। अभी हमारे साथ हमारे सहयोगी विशाल भी मौजूद हैं, विशाल से जानते हैं। विशाल, आप सुबह से अलग अलग मॉन्यूमेंट्स में अलग अलग जगह पर घूम रहे हैं, किस तरीके का माहौल है और क्या आपने देखा?
जी देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगा, राजस्थान प्रदेश में अभी पश्चिमी विक्षोभ के चलते राजस्थान प्रदेश ने कुछ जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है, जिसमें जयपुर, धौलपुर, करौली और अपना दौसा और भी कुछ जिले शामिल हैं। इसमें बताया गया है कि इन जिलों में मेघगर्जन के साथ साथ हल्की बारिश होने की भी संभावना है। आपको बता दूं कि राजस्थान प्रदेश में कई जिलों में हल्की बारिश भी दर्ज की गई है, जिसमें सबसे ज्यादा बारिश सवाई माधोपुर जिले में उनतीस मिलीमीटर दर्ज की गई है। और वहीं तापमान की बात अगर की जाए तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आगामी कुछ दिनों तक कुछ कोहरा भी, घना कोहरा भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है और तापमान चार से आठ डिग्री सेल्सियस से नीचे भी जाने की संभावना बताई जा रही है।
चार से आठ डिग्री सेल्सियस तापमान गिर सकता है, जो मौसम विभाग ने भी बताया था। अभी कुछ समय पहले हम, हमारे सहयोगी सतवीर ने भी मौसम विभाग के निदेशक से बात की थी, वो भी बता रहे थे कि अगले दो दिनों तक और बारिश।
ठीक है सर, ठीक है अमित, बहुत बहुत धन्यवाद।